बहुत धर्म नाम का कोई धर्म नहीं है और ना सीख धर्म है ना इसलाम धर्म है तो यह मिठक है हम एक सरधांजली सभा में आए हुए है जैसा कि आप पोस्टर पिछे देख सकते हैं कि नगीना पासवान जी के पिता जी का निधन हो गया सकल पासवान जी का तो आज स्रद्धानजली सभा है तो बहुत धम से वो कर रहे हैं ना सिर्मुनवाय है ना ब्रह्मन भोजकी है तो यहाँ पर बहुत धरीतिरी वाज से सब कुछ हो रहा है और यहाँ पर भंते जी आये हैं सतेंद्र अचार्य सतेंद्र बुद्धिपिरिये जी नाम है आपका तो आप बता रहे थे सल त्री रत्न के बारे ने वो क्या है और फिर पंच सिल बुद्धम का क्या है ये भी हम जानना चाहिए त्री रत्न जो है थ्री जेम्स कहा जाता है बुद्धम सर्णम धंम सर्णम और संगम सर्णम कहा जाता है कि यम किंची रत्नम लोके विज्जती विधम पुथू रत्नम बुद्ध समम नत्थी तसमा सोत्थी भवन्तुते दुनिया में अनेक तरह के रत्न है ऐसे तो रत्न कह लेकिन कहा जाता है कि सभी रतनों से सबसे स्रेष्ट रतन बुद्धरूपी रतन है उसी तरह धम रतन है उसी तरह संग रतन है और यह जो पंच सील हैं पंच सील जो है सामान उपासक जो होते हैं उपासक मतलब कि जो गिरहस्त होते हैं और बुद्ध धम संग को मानते हैं उनके लिए यह पंच सील है पर्याप्त है पहिला सील है पाना तिपाता वे रमनी सिख्खा पदम समाध यामी मैं हिंदी में ही बहुत बताऊंगा कि प्रानी हिंसा से विरत रहने की सिख्षा गिरहन करता हूँ जहां तक हो सकेगा प्रानी हिंसा नहीं करूँगा अन्जाने में या जो सो मजबूरी में हिंसा हो जाए तो उसकी मनाही नहीं है इसमें इंटेंशनली नहीं करना है दूसरा सील हुआ अदिन्ना दाना वे रमनी शिखा पदम समाधियामी इसको हिंदी में ब्याख्या के रुप में ये कहा जाएगा कि किसी के धन संपत्ती को हडपना नहीं चाहिए ठग के या चोड़ी करके या ब्याइमानी करके ये दूसरा सील हुआ तीसरा सील है कामेशु मिच्छा चारा वे रमनी सिख्छा पदम समाध्यामी यानि द्यविचार से विरत रहनी की सिख्छा करता हूँ आम आदमी उपासक इस्तरी पूरुष परसंग कर सकता है लेकिन समाज के द्वारा जो मानने है वही इस्तरी पूरुष परसंग करेगा समाज के जिसको माननेता नहीं देता है उसको नहीं करेंगे यह जो है सो तीसरा सील हुआ चौथा सील है मुसा वादा वे रमनी शिखा पदम समाधियामी मिर्सा वचन से विरत रहने की सिख्षा करता हूँ मिर्सा वचन चार है जूट बोलना मिर्सा वचन है सच होते हुए विकठोर बोलना मिर्सा वचन है सच होते हुए विचुगल खोड़ी करके इधर के बात उधर करना ये मिर्सावचन है सच होते हुए बकबक करना ये मिर्सावचन है ये चाउथा सील हुआ पाचवा सील है हर परकार के नसाखोड़ी से विरत रहने के सिक्षागरन करता हूँ यहां तक कि आलस करना भी नसा खोड़ी है, ज्यादा भोजन करना भी नसा खोड़ी है, इसको कहा गया है कि तो इस तरह के पांच सील हुआ, आम अउपासर के लिए यही पढ़िया आपने बहुत बहुत धन्यवाद बंते जी, कि तिरिरत्न और पंच सील के बारे में बताये, और नीचे कुछ धर्मों के बारे में जो आप चर्चा कर रहे थे, कि इस वर एक है, बाटा गया है, ऐसा है कि बुद्ध ने कहा कि बुद्धम सरनम कच्छा में अध्धमम सरनम कच्छा में, बुद्ध की सरन जाता हूँ, धम की सरन जाता हूँ, बुद्ध धम की सरन जाता और ये जो बहुत धर्म नाम का कोई धर्म नहीं है और ना सिख धर्म है ना इसलाम धर्म है है तो ये मिठक है ये सिर्फ संपरदाय है धर्म एक ही है धर्म क्या है संचेप में जो हमको अच्छा न लगे अपने लिए कोई ऐसा ब्यवहार वही वेवार हम दूसरे के परती नहीं करें किसी प्राणी के परती किसी मनूस्य के परती तो धर्म एक ही है इसको इसवर गौड अल्ला इसमें डाल के लोगे ने धर्म का संपरदाय बना दिया और जगर रहे हैं नए तो धर्म से किसी को जगडा नहीं है जगड़ा है, अल्लावाले इस्वर से जगड़ते हैं, इस्वर वाले गौड से जगड़ते हैं, गौड वाले बाहे गुरु से जगड़ेंगे, लेकिन धम वाले जो सील पर रहेंगे, उनका किसी जगड़ा नहीं है, जैसे आपने देखा पांच सील देखा, पांच सील सब क जब अल्ला गॉड मंदिर मस्जिद जिर्जा तब जगड़ा होता है ऐसे धर्म यह है और बाकी सब दर्म संप्रदा है जमात है जमात है अच्छा बहुत धम धिरे धिरे घट की गया जबकि गुत्तम बुद्ध की विज़ा से बी देशों में कई देशों में बहुत धम को माना गया लेकिन अपने ही देश में बहुत धम धिरे धिरे नीचे चला गया ऐसा है कि धम को या बुद्ध को या संग को आप चाहे सावित करने पड़ा है और यह दर्मिया आप मुसल्मान पड़ा है तो इह जो बुद्ध के धम को नम मनने से बुद्ध का धम जो पूरे भीष्व में है जैसे अंग्रेजों के समय में जब बिटेन का सासनता पूरे भीष्व में तो सूर्ज नहीं डूपता था कहीं न कहीं उसके राज्य में सूर्ज दूपता था वह सही आज जो सो बुद्ध धम का सामराज जो सो पूरे भीष्व में है जहाज बुद्ध धर में वहाँ सूर्ज नहीं डूपता है सरी लंका में भी बुद्धम है और वहां पर करीब करीब 70 परसेंट लोग ऐसे हैं जो बहुत धम को मानते हैं और वहां की स्थिती अभी क्या हो गई खाने खाने को महताज महगाई पूरा बढ़ गया और एकदम राष्टपती भाग रहे हैं वहां से प्रदान मंतिल की स्थिती भी हो चाहिए तो ऐसा है कि बुद्ध धम पर धम पर सही धंग से रहेगा तब जब अस्खलन होगा जब प्रमाद आ जाएगा तब तो दिक्कत हो बोले थे किसी भी देश का संविधान कितना भी अच्छा क्यों न हो उसे लागू करने वाले अच्छे लोग नहीं होगे तो अंतता भी बुरा साबित होगा और किसी भी देश का संविधान कितना भी बुरा क्यों न हो उसे लागू करने वाले अच्छे लोग होगे तो अं टूटू पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं तो घंटी वजा किजिए जय भीम जय भारत